तो कैसे हैं आप सब तो आई आज की इस वीडियो में स्टार्ट करते हैं सेक्शन 3 का सलूशन जो लोग सीरीस से बने हुए उनको पता है जो अभी नए ने जुड़े हैं उनको बता दे कि यह जाम्या मेला इसलामिया बिए डिस्टेंट 2020 22-23 का जो पेपर था जो किसा है दस अब 12 अक्टूबर को लिया गया था उसका सलूशन है और एक पेपर आपका मार्श में लिया गया था तो यह मार्श वाला अप्लोड़ेट है अगर उससे नहीं देखा होगा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा अब उसको देख सकते हो यह जूपिटर जूपिटर के फूर सट्रीलाइट बाद भी गलेलियो नहीं बनाया था बताया था तो अब अगला देखरें तीसरा पर नहीं जाएंगे और अब लिखा हुआ इसलिए क्या करेंगे इसको टिक कर देंगे अब आगे और लिख जाएंगे और यहां फूल फॉर्म से आगया कि अपसे से स्टेंड फार तो यहां इस बार आप इस रो इस ब्रों का इस आप देखें कि रिसेंट में हुआ है तो इस रों पूल फॉर्म में याद कर के जाएगा बागी जितने भी इंटिन साइंस्टिस से जितने भी इंस्ट्यूट है सब का फूलपा में आद कर जाएगा क्योंकि भी लेटेस्ट ट्रेंडिंग में तो इसका आ सकता है इस पर कुशन आ सकते हैं तो जो एप सी सी का एप सी स्टेंड फृल्म फियर कॉर्पॉरेशन इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा बी इस दा करे तो फायर टेंपल फायर टेंपल इस दा प्लेस आफ वर्षिप विच आप दा फॉल्लिविंग रिडिलीजन तो फायर टेंपल पार्शी के लिए होता है तो इसका हो जाएगा अपसंट डी इस दा करेक्ट एंसर हो जाएगा अगर नेक्स कुशन की बात करें तो एह जो बीएट के पेपर में भी आचुका है पिछले साल आया था और यहां पर भी देखने को अपको मिल देख सकते हैं काफी रिपेटिट कोर्शन पूछते हैं काफी रिपेटिटिट कोर्शन पेपूछते जाते हैं तो आप लोग वीडियो को ज़रूर सुरू से लेकर आन तक देखेगा और तीन चार साल को वेपर आप करके चलेए आपको ऐसे हो जाएगा सेलेक्शन गोल प्लेयर विजय सिंग बिलॉंग टू विच कंट्री क्योंकि इसलिए सेलेक्शन हो जाएगा कुछ जाम्य को जो क्राइटेरिया है इगनुसे तुरा हटके हैं इसमें एक्सपेर जिसके सारे बच्छे बीजाय बहुत बहुत बढ़ेते हैं लिगन बन पाता था तो उन्हें एक्सपेरियन्स कर दिया जाता है तो आप भी देख लिए आपके पस एक्सपेरियंस है कि नहीं अगर इसके तभी तो जो गोल प्लेयर विजय सिंग नाम से लग रहा है कि इंड इंस्टूट आफ इंडिया इस लोकेटेट एड तो सब को पता कि कहां पर मुंबई मुंबई का है महरास्ट में पूर इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा नेक्स सते 52 की तरफ नेक्स पूसर आपका है कि इस लार्जेस्ट रिल्वे स्टेशन है जिसमें 44 प्लेटफॉर्म है और तकरीब करीब करीब 50 एकर के आसपास में फैला हुआ है 50 हो सकता है इसमें 44 प्लेटफॉर्म है तो कितना बड़ा रिल्वेस्टेशन हो सकता है आये 53 की तरफ चलते हैं विच आप दो फॉल्विंग म्यूजिकल इंस्टुमेंट इस प्लेट बाई अमजा दली खांग जो बजाते तो उसे सरोड बोलते तो ऑप्सन सी इसका करेक्ट हो जागा नेक्स अप्सन में 54 की तरफ दा लेडी विद दा लैम वाज दा नेम गिवें टू इसका जो करेक्ट एंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा फ्लोरेस नटिंगल तो इन्हें जो लेडी आप दल लैम क्यों बोला गया था क्योंकि नोने नर्से के लिए क्या किया था मौड नर्सिंग स्टार्ट किया था जिससे बहुत नर्स के लिए हेल्प मिला था और उन्हें ने एक नर्स के लिए स्कूल भी खुला था जो तक्रीबन साहां 8060 था 60 में 2060 में नर्सों के लिए एक स्कूल खुला था जिसके वैसन का नाम पढ़ा lidi उए ल करेक्ट एंसर हो जाएगा नेक चलते कुछ नमर 56 की तरफ कि वूंग वूंग फॉल्विंग हैस्ट बिकम फूर्थ इंडियन टू बिन ग्रेंट स्लैम तो इसका जो प्रूहन पोपन्ना और कभी-कभी फॉर्स्ट पुछ लेता है जो फॉर्स्ट हो महश भूपती है महश भूपती भूपती कभी-कभी फॉर्स्ट पूछ लेता है तो फॉर्स्ट का भी याद होना चाहिए आपको कि जो फॉर्स्ट इंडियन था जिन्होंने ग्रेंड स्लैम जीता था वो है महश भूपती और जो फॉर्थ है वो है रोहन बोपन्ना और यह साइध आयद तो इसको ब्राजील में किया जाएगा ब्राजील में और अगर कभी यह भी पुछ किसले कि तुसकता है तो फ़र्स्ट किया गया था तो फूटाजन एट में और यूएस में तरु वॉचिंटं में वासिक्टन डिस्सी में हुआ था फिर उसके बाद 2014 आपको पता है कि ब्राजिल में होने वाला है फिर उसके बाद सौथ अफ्रीका होगा फिर फिर दुबारा से यूएस का नंबर आ जाएगा और अपने इंडिया का जो करन दुबारा जो नंबर आगा हो 2022 में आगा दुबारा जो यह टिवन्टी समिट होगा वे 2022 में होगा ऐलाकि यह जो लॡुकि इंडिया का नंबर w 2021 मेंी था लेकिन कुछ इंटर्नल मसलों की वेज़ стоит 2023 में करवाए गया अलाकि और ही समिच के वेज़न होगा यहां एक्षिन वे चाहिए था लेकिन तो इसको जो लिखी है अनुदती रॉय लिखी है तो अनुदती रॉय हो जाएगा इसका डीक इस दर करेक्ट आए नेक्स चलते हैं कोईसन नमर 59 की तरफ विच अप दो फॉल्विंग कंट्री है एप्रूवड फर्स डेंगू वैक्सिन तो वर्ल्ड की फर्स डेंगू वैक्सिन जो है ओ देखने से सबको लग रहा है कि यूके होगा कैनेडा होगा फ्रांस लेकिन मैक्सिको ने किया है और आपके जीके के लिए एक बात और बताती कि ये 2015 में बनाया गया था 2015 नेक्स चलते हैं कोशन नमबर 60 की तरफ कि विच्ट फॉलिविंग इस डे लारजेस्ट एयर पॉलिटेंट तो इसका जो करेक्ट एंसर हो जाएका कार्बन मोनोऔक्साइड कार्बन डियंक्साइड नहीं होगा कार बन मोनोऔक्साइड हो जाएगा भी इस द गर्रेक्ट ऑप्सनों दूसरा कोश्शन आगया KD-RD हैं जब जाएगा इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा एक एड़्वेंस रिशर्च एंड डिफल्पमेंट लेबॉर्टी इसका एड़ गरेक्ट एंसर हो इकोनॉमिक्स के फिल्ड में पाए थे और इनहीं मिला थे हैं नायटी नाटी नाटी एड्ट में नेक्स अलते कॉर्शन नमबर 64 कि इसका तवायूस सभी ने सही कर अधिया हूँगा कि मेन एंसर डी इसमें पूछाया है कि appreciation, love, affection are the part of the following needs of child तो इसका हो जाएगा emotional is the correct हो जाएगा emotional is the correct option next question number 66 के तरह the concept of education, the concept of education as purification of the mind and heart was given by तो इसका हो जाएगा डी गांदी जी ने दिया था next question number 67 की तरह अब देखिए paper बनाने के गलती क्या हुआ same question अभी आपका teaching of literature में पूछा गया था same question, the most important function of a teacher is to अभी just कराया था पिछले वीडियो में और इस same paper में दो-दो question देदी है तो इसका correct answer हो जाएगा A, facilitate learning तो दीखिए क्या जब एक ही साल में question दोबर repeat कर सकते हैं तो चार-पांच साल का गर आप paper कर लेंगे तो ऐसे ही clear हो जाएगा आप लोग का next question number 68 की तरफ बोला है कि the classroom communication of the teacher rest of the principle of teacher rest on the principle of इसका correct answer C हो जाएगा enlightenment ठीक है enlightenment बाकि यह दोनो technical word है इसको छोड़ दिए यह दोनो first year छोड़ दिए और entertainment वाला की हो गया next section 9 की तरफ the first open university in India was set up in the state of आंद्रप्रदेश इसका correct answer हो जाएगा C आंद्रप्रदेश यह आपका हुआ था 1982 में इस इनवर्सिटी के नाम था डाक्टर भीम राओ अमबेट कर open इनवर्ट जिससे हैं अधरवाद में open किया गया था है है अधरवाद कहा है आंद्रप्रदेश में तो correct answer हो जाएगा C माइन टू मैक्सिमम पॉसिबल इवेंट तो एक्सेंट इसका correct answer हो जाएगा A is the correct answer हो जाएगा तो यह रहाद सेक्षन आपका सेक्षन नंबर 3 अगर सेक्षन 4 आपको चाहिए तो comment box जल्दी केजिए जल्दी से मिल जाएगा क्योंकि कली पेपर है आप लोग भी समझ सकते क सब्सक्राइब जाएगा क्योंकि देखें आप आपने खुद देखा कि अभी 2022 में 2022 को रिपीट करते हैं तो सोचे बागी का क्या आलम होगा तो पेपर को रिपीट करके जरू जाएगा खासकर जो इस बार के पर हुआ है 2023 का बीएट का दोनों का एक डिस्टेंस वाला और इन दोनों को करके ही जाएगा इनके भीना मत जाएगा अगर इनके भीना जा रहें सलीके बहुत कुछ मिस कर रहें आप देखेंगे इन में बहुत सारे सीमिलर चीज़े मिलेंगी और अगर आपने 2023 का बलाईस का टैस्ट और 23 का जरनल वियेट कर दिया तो रिजिनिंग मान आपके कमेंट आएगा तब सेक्षन फोर भी आएगा तो चलिए तब तक अपना बहुत कहले कि तैंक्स पर वाचिंग और लाइक सस्क्राइब जरूर कर दिजेगा और अपने दोस्तों में भी से सेर जरूर कर दिजेगा